हेलो दोस्तों, भाई कल का मैच देखा? शानदार मैच था यार, मजा ही आ गया भाई साहब। दिन बना दिया दिन, एक्चुअली दिन नहीं रात बना दी भाई साहब, क्योंकि मैच ही साढ़े आठ बजे शुरू हुआ था। गजब का मैच था यार। पर इंडिया वालों यार एक बात बताओ, इतनी बुरी तरीके से कौन मारता है यार? एक तो साउथ अफ्रीका वाले वै, वैसे ही बेचारे अपना जो है वो गम नहीं भुला पाए अभी तक, जिस तरीके से वो वर्ल्ड कप का फाइनल मैच हारे थे, और तुम लोगों ने उसको ये दूसरा गम दे दिया यार, दो सौ तिरासी रन ठोक दिए। ऐसे कौन करता है यार, इतनी बेइज्जती कौन करता है भाई? वैसे तो जो है वो पूरा वर्ल्ड जाना जाता है, या लोग जो होते हैं वो जा, जाने जाते हैं कि भैया हार के जबड़े से जीत को निकाल कर ले आए। ये साउथ अफ्रीका वाले उल्टे हैं, ये जीत के जबड़े से जो है वो हार को निकाल के ले आते हैं, जैसा कि वर्ल्ड कप के फाइनल मैच में हुआ था। उनको तुमने इतनी बुरी तरीके से ठोक दिया यार, तेईस छक्के, मतलब 120 बॉलों में तेईस छक्के कौन मारता है यार? वेरी बैड यार, तुम्हें इतनी बेइज्जती नहीं करनी चाहिए थी साउथ अफ्रीका की। इतनी बुरी, इतनी बुरी हालत, हालत, इतनी बुरी हालत कर दी तुम लोगों ने उनकी। अच्छा बैटिंग में तो करी करी, बॉलिंग में भी तुमने कर दी, साला उनकी दस रन पे चार विकेटें गिरा दी तुम लोगों ने। गजब की भाई साहब, गजब की बैटिंग करी तुम लोगों ने और गजब की बॉलिंग करी। पूरा ऑलराउंड क्रिकेट जो है वो तुमने गजब का दिखाया भाई साहब। अच्छा रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स बना दिए। एक तो पहले दो सौ तिरासी रन ठोक दिए बीस ओवर में, हालांकि इंडिया का जो रिकॉर्ड है वो 297 का है, किसी भी टेस्ट प्लेइंग नेशन का 297 का ही रिकॉर्ड है। श्रीलंका का एक है, आई थिंक वो नेपाल के खिलाफ उन्होंने रन मारे थे, 313 रन मारे थे शायद। तो वो क्योंकि वो टेस्ट प्लेइंग नेशन दोनों नहीं तो, तो इसलिए मैं उसको इस कैटेगरी में नहीं रखता हूँ। बट 283 का कल स्कोर बना दिया, उसके बाद छक्कों का रिकॉर्ड तोड़ दिया भाई साहब। बाईस छक्कों का रिकॉर्ड था, वो भी टीम इंडिया ने बनाया हुआ था, उसकी जगह तुमने तेईस छक्के मार दिए। अच्छा आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ था कि T20I की हिस्ट्री में कि किसी भी प्लेयर ने जो है, किसी भी दो प्लेयर्स ने एक इनिंग में शतक मारे हों, ये भी तुम लोगों ने कल कर दिया। tilakvarma और sanjusamson दोनों ने ही जो है शतक मार दिए। उसके बाद बात करते हैं भाई साहब, आज तक कभी 200 रन से ज़्यादा की पार्टनरशिप नहीं हुई थी T20I में, वो भी तुम लोगों ने कर दी tilakvarma और sanjusamson ने। भाई साहब रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड, रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बनाई जा रहे थे कल तो, देख के मजा आ गया भाई साहब। अब ये सोचो, sanjusamson ने छप्पन बॉलों में 109 रन मारे, उसने 49 बॉल्स में अपनी सेंचुरी पूरी कर ली थी, नौ छक्के और चार चौकों, छह चौकों के साथ। abhisheksharma जो है वो आए, abhisheksharma 18 बॉलों में 36 रन मारे, चार छक्के दो चौके। tilakvarma 41 बॉलों में अपनी सेंचुरी पूरी कर ली, उन्होंने सैंतालीस बॉलों में 120 रन मारे, 10 छक्के और नौ चौके। बाकी में तो भाई साहब बैटिंग ही नहीं आई। बॉलिंग की अगर साउथ अफ्रीका की बात करें तो मार्को यानसन ने चार ओवर में बयालीस रन दिए, एक इकलौती विकेट जो सिम्पाला को मिली उसने भाई साहब अट्ठावन रन खा लिए एक विकेट लेने के लिए। aidenmarkram दो ओवर तीस रन, ट्रिस्टन स्टब्स एक ओवर इक्कीस रन।
और कोटसिया जो है तीन ओवर तिरालीस रन, इतना बुरी तरीके से मार मारी है यार तुम लोगों ने उनको। अच्छा उसके बाद जब वो बैटिंग करने आए तब भी तुमने उनकी बेइज्जती कर दी यार। तीसरी बॉल पे जो है तुमने रीजा हेंड्रिक्स को बोल्ड कर दिया। उसके बाद अगले ओवर में जो रियान रिकल्टन है उसको तुमने वो Sanju Samson कीपर के पास कैच आउट करा दिया। एक रन पे दो विकेटें गिर गई थी। उसके बाद aidenmarkram आए अगले ओवर में, उसको तुमने जो आउट कर दिया 2.5 ओवर्स में। उसकी अगली गेंद पे हेनरी क्लासन को तुमने आउट कर दिया। तो 10 रन पे चार विकेटें गिर गई थी भाई साहब उनकी। ये तो शुक्र है कि ट्रिस्टन स्टब्स और Henry Klaasen sorry David Miller की जो है पार्टनरशिप हो गई, उनकी लगभग 80, 86 रन की उनकी पार्टनरशिप हो गई। और वो भी जब बारहवां ओवर चल रहा था तो बारह इलेवन पॉइंट फाइव ओवर्स में अपना किलर मिलर जो है वो आउट हो गए छियासी रन की पार्टनरशिप करने के बाद। तो शुरू की चार विकेटें भी धड़ाधड़ गिरी और उसके बाद भी जो है वो धड़ाधड़ गिरनी शुरू हो गई। छठे ही पांचवी विकेट उनकी गिरी थी और अगले ओवर में जो है वो ट्रिस्टन स्टब्स आउट हो गए। 11.56 ओवर्स में जो है डेविड मिलर आउट हुआ है, अगली बॉल पे ट्रिस्टन स्टब्स आउट हो गए 96 के स्कोर पे। फिर 105 के रन पे सातवीं विकेट गिरी, 131, 141 और 148 में सिम्पाला की विकेट गिरी, बोरिया बिस्तर बंधा और इंडिया ने 135 रन से मैच जीत लिया। बॉलिंग की अगर बात करूं दोस्तों तो भाई साहब अर्शदीप ने कहर मचा दिया था। बैटिंग में tilakvarma और Sanju Samson ने मचाया था, बॉलिंग में अर्शदीप ने मचा दिया। तीन ओवर में बीस रन तीन विकेटें। हार्दिक पांड्या भाई साहब तीन ओवर में एक मेडन मेडन ओवर आठ रन देके तीन विकेटें, तो माफ कीजिएगा एक विकेट। रमनदीप सिंह नए आए थे भैया, वो सबसे ज्यादा पिटे, तीन ओवर दो बॉलें और बयालीस रन खाए उन्होंने, एक विकेट। वरुण चक्रवर्ती चार ओवर बयालीस रन, उनको भी बहुत ठोका गया। वो एक्चुअली वो टाइम पीरियड था जब अपनी मिलर की और उसकी ट्रिस्टन स्टब्स की जो है वो चल रही थी पार्टनरशिप। रवि बिश्नोई तीन ओवर अट्ठाईस रन एक विकेट। axarpatel, axarpatel भाई साहब सबसे ज्यादा इकोनॉमिकल, दो ओवर में छह रन दो विकेटें। ये होता है, अगर सही बता रहा हूँ, ravindrajadeja ने अगर इस एरा में नहीं होता ना, axarpatel की तूती बोलती होती। सिर्फ ravindrajadeja होने की वजह से ना axarpatel को टीम इंडिया में जगह नहीं मिलती। अगर ravindrajadeja आज से पंद्रह साल पहले खेल रहा होता या आज के आज से दस साल के बाद आता या मतलब अब उसका ईरा शुरू होता, तो भाई साहब axarpatel इस वक्त अपने पीक पॉइंट पे होता। इवन आईपीएल में भी उसको लोग खरीद रहे होते पंद्रह पंद्रह करोड़ रुपए देके। आईपीएल की भी बात करेंगे कभी बाद में, उनकी भी जो है ऑक्शन शुरू होने वाले हैं, तो उसके बारे में वीडियो बना के लेके आऊंगा। कल का मैच दोस्तों जरूर देखना, बहुत ही धांसू मैच था, मजा आ गया देख के। अभी के लिए दोस्तों इतना ही। कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप लोगों ने मैच देखा तो कैसा लगा आपको। अगर मैंने कोई चीज़ मिस कर दी हो तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके लिख सकते हैं। लाइक आपने वीडियो कर ही दी, दिया होगा, शेयर भी कर दीजिएगा भैया, जिसने t20 मिस किया तो कम से कम वो वीडियो तो देख ले, उसको पता चल जाएगा पूरे मैच का हाल क्या रहा था, है कि नहीं है दोस्तों। दोस्तों आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.